कि यहां से यहां पर अंदर आया जा सकता है मंदीर के दर्शन किया जा सकता है दोस्तों जिन्दगी परिशान है फिर भी जीने में आसान है इस सुनकला में मैं संजय पारदी येसपी कलस विलोग पे अगेन आपको लेके आया हूँ और आज देखिएगा हम लोग गुंदिया डिश्टी गुंदिया डिश्टी का और एक प्लेस आपके सामने लेके आया है जिस प्लेस का नाम है कौलिराडा डैम जहाँ पर बहुत सारे लोग किरत शेतर करके भी आते हैं और जहां पर मुच्छ रहम भी है वहां पर हम लोग आपको लेके आया है तो आए दोस्तों मेरे साथ यहां पर दर्सन किजिएगा तो देखिए दोस्तों यहां पर बहुत भड़ा भड़ा गार्डन जैसा लूप दिख रहा है और इस लूप को लोगों तके पहुंचाना यह भी आपका काम है इसलिए प्लेस को हम सब के आगे ले जाने के लिए एक वीडियो बना रहा है एसपी कलस फी लॉक पे और इसी तरीके से पूरे गोंधिया जिले के जितने भी तिर्टशेत्र है जितने भी टूरिस्ट प्लेस है सभी का इंपॉर्मिशन आपको देने वाले है तो आईए दोक्तों यहां पर हम आपको आप दिखाने वाले है जो मंदीर है तो मेरे साथ म पिखाने जितने हैं जितने जितने लूदिधने से जितना इंपिए गांगान ओ अधिगर को locks अब लूग रूने में देखेगा और इसे मिम पहुछाकें हैं अब हो दोक्तों अ यहां पर सबसे बहले हम आपको रिवर के दर्शन करा दुपने मिलेए चल्ब घाये लूटाचätt यहां से रिवर के दर्शन करा रहे यह रिवार हैं यह इसको वैंगंगान, मदी अधे के ऊपर और यह कबले वाना ड्याम बना हुआ है जिसके हम उपर से भी आपको बाद में दर्शन कराने वाले हैं, तो दोस्तों यह कौलियारा ड्याम है, जहाँ पर बहुत सारे गेट्स है, यह गेट्स हम देख सकते हैं, यहाँ से आपको नीचे से भी लाइव दर्शन है, इसके तरा सकते हैं, लेकिन फिलाल यहां से रस्ता बंध है दोस्तों इसलिए हम यहां से नीचे नहीं जा सकते एक डेंजर प्लेस है नीचे जाने के लिए रूबरू करा रहे हैं तो यहां पर देखियेगा यहां पर देखियेगा यहां पर यहां पर मंदिर बना हुआ है काफी अच्छा मंदीर है तो यहां पर एक अनुमान जी का भी मंदीर है सिउजी का मंदीर है तपोवन वैंगंगा नदी घाट कॉलेवाडा इसका नाम है बोला जाता है यहां पर उसके बाद में एक सुद्धा पानी के लिए यहां पर भी व्योस्ता है गाडन जो इसका अच्छा नारे हो जाकाया में इन काका से दो मिनट हम चर्चा करते हैं ताकि हमारे एरिया का प्लेस है बाकी सब लोगोंownik पहुंच जाय hats यहां से बहुत बूर तक से पानी हो गए जाता है तिरोडा के लिए यहां से पानी जाता है बहुत सुद्ध पानी और यह देखिए हरी भरी यहां पर हमें यह दिख रही है अब चलेंगे स्टुडेंट हम ड्याम के उपर आपको ले जाएंगे और ड्याम का नजारा दिखाएंगे और उसके बाद यहां पर पूंचा कैसे जाता है यह भी हम आपको बताएंगे यहां पर देखिए गोंधिया कर दोस्तों कि अब चलिए बापू लोग भी आपर दिखाएंगे आपको कि देखिए बहुत सारे लोग यहां पर आते हैं पूमने के लिए कि जलिए अब आपको सायर कराएंगे हमां कि याम के ऊपर जो रहता है बालागाट रस्ते को बाद में उधर चूरता है उस रस्ते से यहां पर दिखेगा आजो बाजो क्या हरी बेर चाडिया है इस साइड में भी है बहुत प्यारा एक है अब यहां पहुंच गया हम याम के उपर वाले एरिया अब यहां से पूरा हम आपको दिखाएंगे यहां पर कितरा वाटर होता है इसका पूगा दर्शन कराएंगे देखिए दोस्तों यहां पर पूरे द्वार हमें दिखने को मिल रहा है पूरा वाटर देखने को मिल रहा है यह वैंगंगा नदी का पूरा भाग है अब चलो थोड़ा आगे का दर्शन और करा दे आपको कि अगे का दर्शन या बोटिंगो टिंग कुछ होती होती है यह अगे पूरे दर्सन करा रहे हैं तो हम लोग यहां पर देखिए ना कुछ बड़ा इवेंट पी हो रहा है कुछ चीज़े बन रही है यहां पर पूछ चीज़े बन रही है यहां पर हमारे कोवली आखे स्किरीक बावा जी को पूछेंगे यहां पर यहां पर काम कर रहे हैं यहां पर काफी बड़ा पावराऊस है और देखिए अब यहां से हम घ्यू टांग लेके अपने ग्याम के उपर चल रहा है तो दोस्तों देखिए इस नजारे को देखना मत बुलिए और नजारे में मजा आ रहा है तो जरूर जरूर आप इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तो प्राइब करिए प्राइक करिए तो दोस्तों मैं संजे पार्दी अगेन विसी वीडियो में आपको लेके आया हूँ यहाँ पर देखिए हमारे सामने लगा हुआ है विदर्व पाडबंदारे विकास मामंडर महाराष राज्य अंगी कुरूत उप्रम धापेवाडा उपसा सिंचन योजना टपा टू यहाँ पर बेरेच्चा जल पुजन सोडा भी कब हुआ था अजीत पवार साब भी आये जब अजीत पवार मुक्यमंत्री साब थे अभी भी है उसके बाद में सुनिल जी तकरे जलसंपदा महाराष्ट शाषान थे तब का यह पूरा इवेंट है काफी स्यांदार ना जारा हमें यहां पर देखने को मिल रहा है काफी जानदार ना जा रहा है ओके यहां पर देख देखता है और यहां से भंडरा जिल्ला लगने के बाद हम लोग चांदफूर के और भी रस्तान कर सकते हैं अब यहां पर बात आजाती है कि किस तरीके से यहां पर पहुंचा जाए यहां पर पहुंचा जाए तो दोस्तों एक बात करते हम लोग क्या होता है जो तीरोडा और गुंदिया है तो के पर यहां पर आ सकते है तो तिर्ओडा गुणिया district के अंदर है ईएगँ टालू का है यहान टालू के पहुचने के बाद में आप बाइक से कार से या फिर साइकल से और सारी चीज़े पहुंचने यह ड्याम बना है हमारे वाइंग गंगाना दीपे तो दोस्तों आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है लाइक सेयर और कमेंट्स करना मत भूलिए और ज्यादा से ज्यादा लोगों तके पहुंचा दीजिए आपको मालूम है आपके हर नए प्रॉबलम के लिए एक सोलूशन लेकी आना यह मेरा काम है और आपको इस मेरी बात को सबी लोगत्तों के पहुंचाना यह आपका काम है, थेंक्यू, बाइबाइबाइबाइबाइबा रिखेिए झाल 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 झाल